नमस्कार, यह आकाशवाणी है। अभी आप मोरी शोभा से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में साझा किए अपने विचार, विभिन्न विषयों पर की चर्चा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय ग्रैंड मास्टर अर्जुन एरिगेसी को शतरंज रेटिंग में 2800 का आंकड़ा पार करने के लिए दी बधाई। आज पूरे देश में मनाया जा रहा है इन्फेंट्री दिवस। भारतीय सेना की सबसे बड़ी लड़ाकू शाखा पैदल सेना के योगदान को किया जाता है याद। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भारत बांग्लादेश सीमा पर किया नवनिर्मित यात्री टर्मिनल भवन और मैत्री द्वार का उद्घाटन। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डिजिटल अरेस्ट को लेकर चिंता प्रकट की है। आज सुबह आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि कानूनन किसी को भी डिजिटली अरेस्ट नहीं किया जा सकता। उन्होंने स्पष्ट किया कि डिजिटल अरेस्ट के नाम पर हो रहे फर्जीवाड़े को रोकने के लिए सभी जांच एजेंसियां मिलकर काम कर रही है। प्रधानमंत्री ने कार्यक्रम के दौरान एक पीड़ित और एक जालसाज के बीच हुई बातचीत को भी सुनाया। बातचीत में जालसाज अपने को पुलिस, सीबीआई अथवा नारकोटिक्स विभाग का अधिकारी बता रहा था। ऐसे जालसाज पीड़ित से व्यक्तिगत सूचनाएं लेकर भय का माहौल पैदा कर देते हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि हर वर्ग और आयु समूह के व्यक्ति डिजिटल अरेस्ट के शिकार हुए हैं और उन्हें भय के चलते लाखों रुपए गंवाने पड़े हैं। उन्होंने लोगों से अपील की कि वे ऐसे फर्जी कॉल आने पर भयभीत न हों। श्री मोदी ने स्पष्ट किया कि जांच एजेंसियां कभी भी फोन या वीडियो के जरिए पूछताछ नहीं करती। प्रधानमंत्री ने डिजिटल सुरक्षा के लिए तीन उपायों की चर्चा की। ये उपाय है रुको, सोचो और करो। उन्होंने ऐसी स्थिति उत्पन्न होने पर लोगों को शांत रहने और अपनी व्यक्तिगत सूचना किसी को भी साझा न करने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि संभव होने पर ऐसे क्षण का स्क्रीनशॉट लेकर लेना चाहिए और बातचीत को रिकॉर्ड करना चाहिए। प्रधानमंत्री ने लोगों को ऐसे मामलों में सलाह के लिए cyber helpline number 1930 dial करने और website cyber crime dot G O V dot in पर मामले की जानकारी देने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि ऐसे मामलों में परिवार और पुलिस को जानकारी दी जानी चाहिए और सबूत सुरक्षित रखने चाहिए। प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकारी एजेंसियों के बीच तालमेल के लिए राष्ट्रीय साइबर समन्वय केंद्र स्थापित किया गया है। इन एजेंसियों ने वीडियो कॉल करने वाले हजारों फर्जी आईडी, लाखों सिम कार्ड, मोबाइल फोन और बैंक खातों को ब्लॉक किया है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि साइबर फर्जीवाड़े के शिकार लोगों को जागरूकता का प्रसार करना चाहिए। इसके लिए हैशटैग सेल्फ डिजिटल इंडिया का उपयोग किया जा सकता है। श्री मोदी ने कहा कि साइबर जालसाजी के विरुद्ध अभियान में स्कूल और कॉलेज के विद्यार्थियों को शामिल किया जाना चाहिए। कल विश्व एनिमेशन दिवस है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत एनिमेशन की दुनिया में कई क्रांति की ओर बढ़ रहा है। उन्होंने लोगों से अपील की कि वे भारत को एनिमेशन की दुनिया की वैश्विक शक्ति बनाने का संकल्प ले। श्री मोदी ने इस बात पर प्रसन्नता व्यक्त की कि छोटा भीम, ढोलकपुर का ढोल, कृष्णा, हनुमान और मोटू पतलू के प्रशंसक दुनिया भर में मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि स्मार्टफोन से लेकर सिनेमा तक और गेमिंग कंसोल से लेकर वर्चुअल रियलिटी तक एनिमेशन हर जगह मौजूद है। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत में गेमिंग की दुनिया का लगातार विस्तार हो रहा है और भारतीय खेल दुनिया भर में लोकप्रिय हो रहे हैं। उन्होंने प्रसन्नता व्यक्त की कि भारतीय प्रतिभाएं वैश्विक स्तर पर भी गेमिंग में महत्वपूर्ण योगदान कर रही है। श्री मोदी ने स्पाइडरमैन और ट्रांसफॉर्मर्स जैसी फिल्मों में हरिनारायण राजीव के योगदान की चर्चा की। उन्होंने कहा कि अब भारत के युवा मौलिक सामग्री तैयार कर रहे हैं जो देश की संस्कृति की झलक दर्शाती है। प्रधानमंत्री ने कहा कि अब एनिमेशन एक ऐसा उद्योग बन गया है जो अन्य उद्योगों को, को भी ताकत दे रहा है और वीआर टूरिज्म इसका एक लोकप्रिय उदाहरण है। उन्होंने कहा कि एनिमेशन के साथ कहानीकारों, लेखकों, अच्छी आवाज वालों, संगीतकारों, गेम डेवलपरों, वीआर और एआर विशेषज्ञों की मांग बढ़ रही है। श्री मोदी ने युवाओं से अपनी सृजनात्मकता को विस्तार विस्तार करने की अपील की। प्रधानमंत्री ने आत्मनिर्भर भारत अभियान की सफलता का प्रसन्नता व्यक्त की। उन्होंने कहा कि इस अभियान देश यह अभियान देश की सामूहिक चेतना का अंग बन गया है। श्री मोदी ने कहा कि आत्मनिर्भर होने के बाद भारत हर क्षेत्र में अच्छा कर रहा है। उन्होंने कहा कि पहले भारत रक्षा उपकरणों का सबसे बड़ा खरीदार था, लेकिन अब वह 85 देशों को निर्यात कर रहा है। श्री मोदी ने कहा कि भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला देश बन गया है और इसी महीने लद्दाख के हानले में एशिया के सबसे बड़े इमेजिंग टेलीस्कोप एमएसीई का उद्घाटन किया गया। भारत में बना यह टेलीस्कोप 4300 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। प्रधानमंत्री ने श्रोताओं से नवाचार और आत्मनिर्भर भारत संबंधी उदाहरण सोशल मीडिया पर साझा करने की अपील की। उन्होंने त्योहारों के इस मौसम में खरीदारी करते समय वोकल फॉर लोकल के मंत्र को ध्यान में रखने की अपील की। प्रधानमंत्री ने कहा कि इस वर्ष दो महान नायकों सरदार पटेल और भगवान बिरसा मुंडा की 150वीं जयंती है। सरदार पटेल की 150वीं जयंती इस महीने की 31 तारीख को है। भगवान बिरसा मुंडा की 150वीं जयंती 15 नवंबर को मनाई जाएगी। श्री मोदी ने कहा कि इन दोनों महान आत्माओं को कठिन चुनौतियों को सा, का सामना करना पड़ा, लेकिन फिर भी उन्होंने देश की एकता के स्वप्न को नहीं छोड़ा। प्रधानमंत्री ने महात्मा गांधी की 150वीं जयंती पर हुए विशेष आयोजनों को भी याद किया। उन्होंने कहा कि इस अवसर पर न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर से लेकर अफ्रीका के सबसे छोटे गाँव तक दुनिया भर के लोगों ने सत्य और अहिंसा के भारत के देश को अपने जीवन में उतारा था। श्री मोदी ने कहा कि स्वामी विवेकानंदा की 150वीं जयंती पर भी देश के युवाओं ने भारत की आध्यात्मिक और सांस्कृतिक शक्ति को पहचाना था। प्रधानमंत्री ने लोगों से लौह पुरुष सरदार पटेल पर अपने विचार हैशटैग सरदार 150 पर और धरती आबा बिरसा मुंडा अपने विचार हैशटैग बिरसा मुंडा 150 पर साझा करने की अपील की। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में कैलीग्राफी का भी उल्लेख किया। उन्होंने कहा कि आजकल जम्मू कश्मीर में स्थानीय सांस्कृतिक को लोकप्रिय बनाने के लिए कैलीग्राफी का प्रयोग हो रहा है। उन्होंने अनंतनाग के फिरदोसा बशीर का जिक्र किया। उन्होंने कैलीग्राफी में महारत हासिल की है। उन्होंने अपने माध्यम से स्थानीय संस्कृति के विभिन्न पहलुओं को उजागर किया है। श्री मोदी ने कहा कि इसी तरह का प्रयास उधमपुर के गौरीनाथ भी कर रहे हैं। वह एक सदी से अधिक पुरानी सारंगी के माध्यम से डोगरा संस्कृति और धरोहर को सहेजने में जुटे हैं। उन्होंने कहा कि पूरे देश में ऐसी असाधारण प्रतिभा के बहुत लोग हैं जो अपनी प्रतिभा से स्थानीय धरोहर का संरक्षण कर रहे हैं। प्रधानमंत्री ने से ने डी वैकुंठ का उल्लेख किया, जो तेलंगाना में 50 वर्ष से चेरियाल लोक कला को लोकप्रिय बना रहा है। श्री मोदी ने छत्तीसगढ़ में नारायणपुर के बटलू राम माथ्रा का भी उल्लेख किया, जो अबूझमाड़िया जनजाति की लोक कला का संरक्षण कर रहे हैं। प्रधानमंत्री ने रूस के याकुत्स्क में कालिदास के अभिज्ञान शकुंतलम के मंच मंचन पर प्रसन्नता जताई। उन्होंने कहा कि हाल ही में लाओस यात्रा के दौरान स्थानीय कलाकारों द्वारा लाओस की रामायण का मंचन देखना रोमांचकारी रहा। उन्होंने कहा कि कुवैत में अब्दुल्लाह अल बारून ने महाभारत और रामायण का अरबी में अनुवाद किया है। श्री मोदी ने पेरू की अर्लिंदा गार्सिया का उदाहरण दिया। वह युवाओं के भारतनाट्यम सिखा रहे हैं। इसी तरह मारिया वाल्देस ओडिसी नृत्य का प्रशिक्षण दे रही है। श्री मोदी ने कहा कि भारतीय शास्त्रीय नृत्य दक्षिण अमरीका की कई देशों में लोकप्रिय हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि लोगों को हैशटैग कल्चरल ब्रिज के माध्यम से ऐसे सांस्कृतिक कार्यक्रमों को प्रोत्साहित करना चाहिए। मन की बात में प्रधानमंत्री ने फिट इंडिया के बारे में भी बात की। उन्होंने संतोष जाहिर किया कि भारत के लोग फिटनेस के बारे में ज्यादा जागरूक हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि फिट इंडिया की भावना अब एक जन आंदोलन बन रही है। इसी के साथ समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।